तो आज के हमारी इस क्लास में हम सिंपल सी बात करने जा रहे हैं कि वीबीए माइक्रो Programming से क्या यूज करते हैं। तो जैसे हमने कल बताया था कि वीबीए एक Programming लैंग्वेज है जिसकी मदद से आप Excel के अंदर में तीन चीजें बना सकते हैं, माइक्रोज, फंक्शन जिसको हम फॉर्मूला भी कहते हैं, और तीसरा यूजर फॉर्म जिसको हम लोग पॉपअप कहते हैं। जो पॉपअप आता है, जिस किसी पे क्लिक करते ही जो पॉपअप आ रहा है, इस तरह का पॉपअप बनाने का काम करते हैं। माइक्रोज होता है आपने आपके काम को ऑटोमेट करता है, किसी भी काम को एक बटन पे क्लिक करते ही कर देता है। फंक्शन हम फॉर्मूला बनाते हैं कि जो वी लुकअप, एच लुकअप जैसे फॉर्मूले हैं ना, उस फॉर्मूले को तैयार करते हैं, क्योंकि ऑलरेडी हमारे पास फॉर्मूले हैं, लेकिन समटाइम क्या होता है कि फॉर्मूला हमारे रिक्वायरमेंट को फुलफिल नहीं करते हैं, तो उस केस में हम इसका यूज करते हैं। और तीसरा यूजर फॉर्म, जैसी बात है, इंटरफेस करने के लिए हम पॉपअप तैयार करते हैं। अब माइक्रो से बात आता है। अब कुछ लोगों के ध्यान में कंफ्यूजन होती है कि माइक्रो it means जो व्यू के अंदर में जो रिकॉर्ड माइक्रो होता है ना, ये होता है। तो मैंने ये चीज कल क्लियर किया था कि रिकॉर्ड माइक्रो एक टूल्स है जो आपके माउस और कीबोर्ड एक्शन को रिकॉर्ड करता है, लेकिन वो भी यूज वीबीए लैंग्वेज ही करता है। जैसे फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पे रिकॉर्ड पे किया एंड ओके कर दी, एच वन पे गया और हमने नेम लिख दिया, सिंपल सा एक नेम लिख दिया। हम स्टॉप यहाँ से भी कर सकते हैं। अब मैं यहाँ माइक्रोज पे जाके इस माइक्रो वन को देख सकता हूँ। मतलब ये हुआ कि अब मैं अगर इसको रन करूंगा, अगर मैं इसको रन करूंगा तो यहाँ पे नेम लिखा हुआ आ जाएगा, राइट। मतलब कि एच वन में नेम लिखने का माइक्रो हमने क्रिएट कर लिया। अब इसकी कोडिंग देखेंगे तो कुछ नहीं, आप एडिट दिख रहा होगा, एडिट पे क्लिक करते ही Visual Basic एडिटर, इसको हम बोल-, बोलते हैं वीबीई, Visual Basic एडिटर खुल के आएगा। ओके, तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि इन्होंने इसने एक तीन लाइन की कोडिंग की है। अब इसी चीज को अगर मैं करूंगा तो मैं भी वीबीए Programming और यहीं पे यूज करूंगा। जैसे मैंने मान लीजिए कि आरआर नाम का एक माइक्रो क्रिएट कर दिया और यहाँ पे मैंने लिख दिया कि range H one dot value equal to name. अब दोनों माइक्रो सेम है, जो आपने रिकॉर्ड किया था उसका भी काम है एच वन पे वैल्यू डालना, और मैंने जो लिखा उसका भी काम एच वन के ऊपर नेम वैल्यू डालना। अब दोनों को हम यहीं से रन कर सकते हैं। देखिए रन किया, नेम आ गया, और फिर वापस हम अपना बना हुआ मैक्रो रन करते हैं तो ए भी रन करते हैं यहाँ पे आ जाता है। दोनों काम सेम कर रहा है, बट कोडिंग में दोनों का डिफरेंस है। अब बोले देख रहे होंगे कि माइक्रोज ने कुछ अनवांटेड कोड, तीन लाइन का कोड बनाया और मैंने इसको एक लाइन में लिख दिया। तो क्या होता है कि जो रिकॉर्ड मैक्रो है वो ऑफिशियल लैंग्वेज को यूज करता है, जैसे अगर मान लीजिए आपको अपने बॉस से छुट्टी मांगनी हो तो आप बॉस के केबिन में जाएंगे और सिंपल बोलेंगे ना कि बॉस कल छुट्टी चाहिए, कल मैं office नहीं आऊँगा। बॉस बोला ओके एप्लीकेशन दे दो, तो एप्लीकेशन पे आप थोड़ी लिखेंगे कि बॉस कल छुट्टी चाहिए नहीं आऊँगा। जब एप्लीकेशन लिखेंगे तो एक पर्टिकुलर एक लैंग्वेज को यूज करेंगे ना, to the manager, the company address, subject, dear sir, thanks regard, इसे लिखेंगे ना सर। तो सेम थिंग यहाँ कि ये ऑफिशियल लैंग्वेज को यूज करता है और हम जब कोड करते हैं तो जितना जरूरत है उतना यूज करते हैं। समझे राहुल जी?
Yes sir.
अब बात होता है यहाँ पे कि अब यहाँ पे हम इस चीज के बारे में बात कर रहे हैं कि जो रिकॉर्डिंग मैक्रो का फिर बेनिफिट क्या है। पहली चीज कि रिकॉर्डिंग मैक्रो जो मेरे पास है, अगर रिकॉर्डिंग मैक्रो ऑलरेडी मेरे पास है और खुद ब खुद बनाता है, कुछ कोड ज़्यादा लिखता है, ठीक है, लेकिन काम तो कर देता है ना, फिर हम कोडिंग क्यों सीखे? तो जैसे कि मैंने कल निकिता जी को बताया था कि रिकॉर्डिंग मैक्रो एक लिमिटेड यूज के लिए होता है। आप कंडीशंस नहीं लगा सकते, आप जो है रिपीटेशन नहीं कर सकते, कनेक्टिविटी नहीं कर सकते, डायनेमिक नहीं कर सकते, तो बहुत सारी चीज़ें आप नहीं कर सकते। तो फिर रिकॉर्डिंग मैक्रो का यूज क्या है? तो निकिता जी ध्यान से सुनिएगा, रिकॉर्डिंग मैक्रो का यूज दो तरह से होता है। पहली, अगर आप लर्निंग पीरियड में है तो ये आपको एज ए डिक्शनरी का काम करेगा। आप लोग जो इंग्लिश सीखते सीखे होंगे तो ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी आपने यूज किया होगा। अगर आपने बाद में इंग्लिश सीखा होगा हम लोगों की तरह, कुछ लोग तो हैं जो कि बचपन से इंग्लिश शुरू कर देते हैं पढ़ना, हम लोगों ने छठी क्लास में A for B for ball पढ़ा था, तो हम लोगों ने डिक्शनरी लिया था ताकि हमें पता चल सके किस वर्ड का हिंदी मीनिंग क्या होता है या किस हिंदी का इंग्लिश मीनिंग क्या होता है। सेम उसी तरह से मान लीजिए मुझे कॉपी पेस्ट कॉपी करके पेस्ट स्पेशल करना है। अब मैं इसका कोड भूल रहा हूं या फिर कोड को गलत लिख रहा हूं, कहीं पे मिस्टेक हो रही है, मुझे पता करना है कि पेस्ट स्पेशल का कोड क्या होता है। तो हम सिंपल जाएंगे, रिकॉर्ड करेंगे और कॉपी करके पेस्ट स्पेशल और जो भी यूज करना है यूज कर दिए, और फिर हम यहां से भी स्टॉप कर सकते हैं और नीचे से भी स्टॉप कर सकते हैं। स्टॉप कर दिया। अब वापस माइक्रो लिस्ट में जाएंगे और जो माइक्रो टू हमने बनाया है उसको एडिट पे जाके हम उसकी कोड को देख लेंगे कि पेस्ट स्पेशल करने का कोड क्या होता है।
और अगर आप कहीं पे मिस्टेक कर रहे हैं तो आप देख के अपना कंपेयर कर सकते हैं, क्योंकि आप VBA programming की मदद से जब यूज करेंगे तो आखिर यूज तो आप अपना Excel का कंपोनेंट ही करेंगे ना, जो Excel के फीचर्स है उसी को ट्रिगर करेंगे, तो उसकी कोड आपको पता चल जाएगा। तो लर्निंग पीरियड में आपको एक सपोर्ट की तरह काम करेगा रिकॉर्डिंग में। समझे राहुल जी, समझे निकिता जी?
जी सर, अंडरस्टूड।
अब बात आती है कि चलो मैंने सीख लिया, सीखने के बाद फिर क्या यूज होगा, या फिर रिकॉर्डिंग मैक्रो से, जैसे कि निकिता जी ने मुझे दोपहर में कॉल किया कि क्या रिकॉर्डिंग मैक्रो से हम कोई चीज बना सकते हैं? जी ऑफ कोर्स बना सकते हैं, लेकिन सिर्फ रिकॉर्डिंग मैक्रो से बनाना थोड़ा सा दिक्कत होता है, उसमें थोड़ी सी चेंजिंग तो करनी पड़ेगी। तो चलिए आपके साथ एक दो प्रोजेक्ट मैं करता हूँ। तो प्रोजेक्ट के लिए मुझे चाहिए होगा data, तो हम data लेके आते हैं। तो आपके सामने मेरे पास एक data है, आप देख पा रहे हैं data. अब मुझे क्या करना है, इस पे रिपोर्ट तैयार करना। रिपोर्ट में ये तैयार करना है कि आपके सामने एक data यहाँ दिख रहा है। अब मुझे इस data के अंदर में एक ऐसी टूल्स बनानी है, जब मैं रन करूँ तो मुझसे नेम पूछे, जो नेम डालो उस नेम का data फिल्टर करके कॉपी करके किसी और शीट पे पेस्ट कर दे, राइट? प्रॉब्लम समझ में आया निकिता जी, राहुल जी?
Yes sir, yes sir.
देखिए जब भी आप कोई टूल्स बनाते हैं सबसे पहले आपकी रिक्वायरमेंट को समझना होता है। वो कहावत है ना, आवश्यकता ही आविष्कार की जननी है। तो आविष्कार कब हुए? जब आवश्यकता हुई ना। जब तक कोई चीज की आवश्यकता नहीं थी तो तब आविष्कार नहीं हुए थे ना। सेम उसी तरह से जब प्रॉब्लम को समझेंगे तभी सोल्यूशन आएगा। तो चलिए इस चीज को हम रिकॉर्डिंग मैक्रो से करते हैं।
जब रिकॉर्डिंग मैक्रो यूज करेंगे तो एक चीज का ध्यान रखिएगा कि आप किसी एक्स्ट्रा जगह पे क्लिक नहीं करेंगे, स्क्रॉल नहीं करेंगे, किसी और सीट पे नहीं जाएंगे। क्या है कि जो आप करेंगे हर चीज का कोड होगा। जैसे आपने सीट थ्री पे जाने का क्लिक कर दिए तो सीट थ्री पे जाने का कोड रिकॉर्ड हो गया। जब इसको रन करेंगे तो उसको सीट थ्री होना ही चाहिए, नहीं तो एरर देगा। तो रिकॉर्डिंग मैक्रो में यही प्रॉब्लम होती है। चलिए मैंने यहां से रिकॉर्ड कर लिया, रिकॉर्डिंग शुरू की।
सर लेकिन मैं जो पूछ रही थी आपको, मुझे वो पूछना था कि मैं डिजाइन बना रही हूँ कोई टेबल का, data तो बाद में।
हाँ वो भी मैं बता रहा हूँ, मैं वो भी बता रहा हूँ, वन बाय वन चलते हैं, ठीक है ना।
ओके जी जी।
अब यहाँ पे हमने क्या किया कि फिल्टर लगाया, फिल्टर गए। अब नॉर्मली हम यूज कर रहे हैं, लेकिन ध्यान रखिएगा जस्ट स्टेप को फॉलो कर रहा हूँ। उसके बाद मैंने इसको अभी सिलेक्शन करना है मुझे, पर मैं सिलेक्शन जो है ना, जो सिलेक्शन कर रहा हूँ मैं, वो सिलेक्शन माउस से नहीं करूँगा, क्योंकि माउस से सिलेक्शन करेंगे तो एक एरिया सिलेक्ट होगा, लेकिन सिलेक्शन में ऑटो करने के लिए हम करेंगे control shift right arrow down arrow. अब मैं डायरेक्ट कॉपी नहीं करूंगा, रीजन है क्योंकि पीछे का data कॉपी होने का चक्कर हो सकता है। तो कंट्रोल जी स्पेशल और यहां पे हम कर देंगे visual cells only, then copy करेंगे। अब मेरे पास ऑलरेडी थ्री सीट है, फिर भी मैं इस पर data पेस्ट नहीं करूंगा क्योंकि अभी है ना, हमेशा तो ही रहेगा। तो हम एक नई शीट ऐड करेंगे ताकि नई शीट ऐड करने का कोड जनरेट हो जाए। देन यहाँ हमने पेस्ट किया, शीट को मूव कर रहे हैं, क्रिएट कॉपी नहीं, मूव शिफ्ट करना है, मूव न्यू फाइल में ओके किया और इसको सेव कर देता हूँ। एक्सलेस एक्स लोकेशन मान लीजिए मैंने ले लिया F drive and book two की जगह पे अजीत एंड सेव। और सॉरी अजीत ऑलरेडी एग्जिस्ट है, चलो कोई बात। और फिर यहाँ से इसको क्लोज कर देते हैं। data शीट पे आते हैं, अनफिल्टर करते हैं data को, स्टॉप कर देते हैं माइक्रो। अब जैसे कि माइक्रो रिकॉर्ड हो गया हमारा, आप देख पा रहे होंगे माइक्रो हमारा माइक्रो थ्री नाम से रिकॉर्ड हो गया, लेकिन जो थ्री नाम का मैक्रो है ना, ये वर्क नहीं करेगा। बोले सर आपने सही तो किया है, वर्क नहीं करेगा। देखिए कुछ ऐसे कोड जनरेट हो जाते हैं जो हर बार दिक्कत होती है, तो उस कोड इसको आपको जाके उसकी कोड को एडिट करना हो। अब क्या दिक्कत हो सकती है देखिए, सबसे पहले यहाँ पे आपके सामने सिलेक्शन डॉट ऑटो फिल्टर, यहाँ पे ऑटो फिल्टर, दो ऑटो फिल्टर दिख रहे हैं ना। अब data में आपने एक बार फिल्टर लगाया, फिर दोबारा फिल्टर लगाते फिल्टर डिलीट हो जाएगा ना, हट जाएगा ना। क्या राहुल जी
Yes sir.
तो यहाँ भी सेम चीज हुआ ना कि एक फिल्टर लगेगा फिर दूसरा फिल्टर लगेगा तो हट जाएगा, दिक्कत हो जाएगी ना, इसलिए एक फिल्टर को यहाँ से हम डिलीट कर देंगे। अब यहाँ पे देख पा रहे हैं कि ए वन से लेके सेवन, सेवन नाइन वन है। अब इसने एरिया को फिक्स कर लिया, लेकिन कल के डेट में एरिया घट सकता है बढ़ सकता है, लेकिन फिल्टर लगाते समय मैंने कोई एरिया सेलेक्ट नहीं किया था, मैंने ए वन पे जाके जस्ट फिल्टर लगा दिया था।
हम्म।
तो इसका मतलब है कि अगर मैं यहां से सिर्फ ए वन रखूं तो मेरा फिल्टर लग जाएगा। यहाँ पे सिलेक्ट किया, ए वन सिलेक्ट किया, सिलेक्शन से लेफ्ट राइट किया, पेस्ट यहाँ पे स्पेशल सेल्स किया, कॉपी किया, सीट को ऐड किया और पेस्ट किया। यहाँ तक तो अब ठीक चल रहा है, कोड परफेक्ट चलेगा। अब यहाँ आ गया सीट फोर डॉट सिलेक्ट। अब जो सीट ऐड हुआ उसका नाम सीट फोर था। अब यहीं पे प्रॉब्लम आ गई, सीट फोर हमेशा ऐड थोड़ी होगा, नेक्स्ट में सीट फाइव होगा, सीट सिक्स होगा, सीट सेवन होगा। तो यहाँ पे ये दिक्कत है, तो इसको हम यहाँ से हटा दें। और देखिए यहाँ पे सीट फोर डॉट मूव है, तो आपने ऊपर देखा कि एक्टिव शीट डॉट पेस्ट, मतलब आप जो भी शीट ऐड करते हैं ना वही शीट एक्टिव होती है ना। तो जहां जहां सीट फोर का जिक्र है वहां वहां हम एक्टिव शीट ले लेंगे। ये इसको डिलीट कर दीजिए, ये आपका चेंज डायरेक्ट है, ये आपका है। अब माइक्रो मेरा, हमने कुछ लाइंस को डिलीट किए, एक दो लाइन को चेंज किया, अब जो है मेरा माइक्रो फुल्ली रन हो, लेकिन अभी भी डायनेमिक नहीं हुआ है। क्यों? क्योंकि हर बार ये अजीत का ही data शो करेगा, समझे?
अच्छा।
तो मैं चाहता हूं कि मुझसे पूछे, तो ये चीज आपको खुद से ऐड करना पड़ेगा स्टार्टिंग में। तो मैं एक data टाइप ले लेता हूं, जैसे कि n equal to input box। अब इनपुट बॉक्स क्या करता है, पॉपअप देने का काम करता है, जिसमें आप कुछ एंट्री कर सकते हैं, और जो एंट्री करेंगे वो स्टोर होगा n के ऊपर। अब n क्या है, n उसी तरह से काम करता है जैसे मैथमेटिक्स में आप लोग एक्स वाई जेड लेते थे ना, आप क्या लेते थे कि x, suppose x equal to hundred, okay, और मैं यहाँ पे x प्लस टेन करूंगा तो क्या होगा, वन वन टेन होगा ना।
सर तो यहाँ सर एन की जगह कुछ और भी ले सकते एन की जगह कुछ और भी ले सकते हैं।
हाँ, कुछ भी ले सकते हैं, एनीथिंग एनीथिंग एनीथिंग,
एन लेके एक्स भी ले सकते हैं। अच्छा।
ठीक है ना। इसको बोलते हैं वेरिएबल, या कह सकते हैं टेम्पररी सेविंग लोकेशन, कि वैल्यू को कहीं पे होल्ड करना है उसके लिए हम इसका यूज करते हैं। अब मुझे जहां जहां नेम चाहिए वहां वहां हम एन कर देंगे।
यहाँ एन कर दिया, अब यहाँ अजीत है। अब यहाँ पे दिक्कत है सर, देखिए निकिता जी, अगर मैं यहाँ पे एन कर देता हूँ तो एन नाम का फाइल बनाएगा। क्यों? क्योंकि इन्वर्टेड कॉमा के अंदर है, दिख रहा है आपको? आप Excel फॉर्मूला भी लगाते हैं तो इन्वर्टेड कॉमा के अंदर लिख दिया तो टेक्स्ट हो जाता है ना।
जी।
जैसे फॉर एग्जाम्पल कि मेरे पास ए है, यहाँ यहाँ पे वन है, अब यहाँ पे मुझे दोनों को कंबाइन करके ए वन बना, राइट। तो हम क्या करते हैं कि हम इसको सिलेक्ट करते हैं एन परसेंट और इसको सिलेक्ट करते हैं, या कुछ लोग कॉन्केटानेट का फॉर्मूला भी लगा देते हैं ना, तो उसी तरीके से VBA programming में भी हम करेंगे। तो हम यहाँ से इसको तोड़ देंगे, एन परसेंट यूज करेंगे, फिर इसको यहाँ से तोड़ के यहाँ एन परसेंट, तो जब तीनों बनेगा तो एन फाइल नेम मिल जाएगा, ठीक है।
जी।
समझ में आया निकिता जी कि नहीं आपको? निकिता जी आवाज आ रही मेरी आपको?
हाँ हाँ, जो एन में जो वैल्यू स्टोर है, जो भी नाम स्टोर होगा वो नाम का वैल्यू बनेगा, और सॉरी फाइल बनेगा।
जी हाँ, अब देख, जी जी, अब देखिए, अब मैं इसको रन कर रहा हूँ अपने माइक्रो, रन किया माइक्रो नंबर थ्री को, तो मुझसे पूछेगा नहीं, तो मान लीजिए मैंने दे दिया यहाँ पे ओम, ओम दे दिया, तो आप देखेंगे खत्म, आप देखेंगे
सर ये केस सेंसिटिव होता है?
नहीं, फिल्टर सेंसिटिव थोड़ी होता है,
ओके
फिल्टर Excel का फिल्टर यूज कर रहा है ना, तो ये देख ओम नाम का फाइल बन गया, और इसको ओपन करके इसके अंदर का data देख सकते हैं।
हाँ हाँ।
आया data, समझे? तो कहने का मतलब है कि आप अगर रिकॉर्डिंग माइक्रो यूज करते हैं, सम टाइम आपको नहीं जरूरत नहीं पड़ती एडिट करने की, लेकिन जब आप sheet name, file name, dynamic data use करते हैं तो कोड जो हो जाएगा।
जी।
जैसे कि अब निकिता जी की बात हो रही है कि मैं एक फॉर्मेट बनाना चाहता हूँ, क्या मैं फॉर्मेट बना सकता हूँ? तो चलिए आपके सवाल का भी जवाब हम देते हैं। मान लीजिए मुझे यहाँ पे एक इसका कैश एंट्री का फॉर्मेट तैयार करना, ठीक है। तो मैं यहाँ से सबसे पहले तो सीट इंसर्ट करके फाइनल कर लिया हमने, सीट का नाम वगैरह चेंज करना है चेंज कर लीजिए, क्योंकि रिकॉर्डिंग माइक्रो में चेंज करेंगे तो दिक्कत होगा, क्योंकि सीट सेवन होगा, देख हर बार सीट सेवन नहीं ना होगा।
तो सीट के अंदर कुछ भी करेंगे दिक्कत नहीं, सीट पे करेंगे तो फिर आपका कोड को एडिट करना पड़ेगा।
हम्म हम्म।
रिकॉर्ड, ओके, मैं एक एरिया लिया, एरिया को हमने यहाँ पे क्या है मर्ज कर देते। ध्यान रखिएगा कहीं आलतू फालतू जगह पे नहीं जाएंगे। डेली सेल्स रिपोर्ट जून 2000 तो लेता हूँ, इस साइज में यहाँ से 25 कर देता हूँ। अब यहाँ पे देखिए दो बार किया तो दो बार कोड जनरेट हो जाएगा, ये 20 मैंने की बड़ा कर लेगा। उसके बाद इसको मैंने बोल्ड किया, अंडरलाइन करता हूँ, फिर यहाँ पे डेट, डेट लिया, यहाँ से अंडरलाइन किया, टाइम, टाइम लिया, यहाँ से इसको अंडरलाइन किया, फिर सीरियल क्या
टेबल में नहीं कर सकते सर ये? यहाँ पे टेबल इंसर्ट कर सकते हैं?
क्या कर सकते हैं?
टेबल टेबल इंसर्ट टेबल कर सकते हैं?
हाँ कर सकते हैं, कर सकते हैं, क्यों नहीं। Serial number, name, city, quantity, MRP, total और यहाँ पे रिमार्क्स।
okay.
हाँ टेबल जो कर रहे हैं ना तो टेबल में दिक्कत होगा।
हाँ वही बोल रहे हैं।
हाँ टेबल में क्यों दिक्कत होगा मैं आपको बताता हूँ, अभी मैं आपको समझाता हूँ। टेबल में दिक्कत होने के पीछे रीजन क्या है। टेबल अगर करते हैं तो थोड़ा सा चेंज करना पड़ेगा। टोटल और यहाँ पे हम सम एवरेज और यहाँ पे अगेन सम और इसको सिलेक्ट करके बोल्ड कर दिया। अब माइक्रो स्टॉप कर दिया, माइक्रो स्टॉप। अब मैं किसी सीट पे जाऊंगा, सेलेक्ट करूंगा और व्यू में आके अपना मैक्रो रन करूंगा। परफेक्टली रन हो गया। लेकिन, लेकिन अगर आप इसी चीज को टेबल में कर रहे हैं, समझ रहे हैं ना,
हम्म हम्म। हम्म।
जैसे, आ, इसको टेबल में करेंगे, आपने माइक्रो रिकॉर्ड कर लिया, रिकॉर्ड माइक्रो किया, रिकॉर्ड करने के बाद आपने एरिया को सेलेक्ट कर लिया, सेलेक्ट करने के बाद आपने बोला home format as a table, यही करते हैं ना।
हाँ हाँ। हम्म।
तो आप यहाँ पे my data has a header and तो आपको दिख रहा है यहाँ पे क्या दिख रहा है,
टेबल वन।
टेबल वन आया ना, इसे नेम डिफाइन किया। अब मैं अगर दूसरा कोई टेबल बनाऊंगा तो क्या आएगा, टेबल वन ही आएगा।
नहीं, टू आएगा ना।
यही प्रॉब्लम होती है क्योंकि टेबल वन तो ऑलरेडी बना हुआ है। अगर मान लीजिए कि अगर इसी मैक्रो को हम कहीं और रन करते हैं तो हमें एरर आएगा।
हम्म हम्म हम्म। हाँ वही मैंने कल किया था तो मुझे एरर आ रहा था।
यहाँ पे data में, सॉरी रिव्यू में, व्यू में, हाँ व्यू में यहाँ जाते हैं मैक्रोज और मैक्रो फाइव को अगर रन करते हैं तो एरर आया।
हम्म
डिबग कीजिए, कहाँ पहुंचा है, टेबल वन दिख रहा है।
हम्म।
तो अब आपको इसको डायनेमिक करना होगा। जैसे हमने इनपुट बॉक्स लेके टेबल नेम ले लिया है ना, तो आपको क्या करना होगा, इनपुट बॉक्स लेना होगा और जहां जहां टेबल टेबल नेम है वहां वहां डालना पड़ेगा।
अच्छा।
अगर ऐसा करते हैं तो इसको डायनेमिक करना पड़ेगा। या फिर आप टेबल वगैरह यूज ना करें, जैसे मैंने इससे पहले किया हुआ है उसको यूज करें। अब बोलना देख रहे हैं कितना लंबा कोड बन गया है, दिख रहा है।
हम्म हम्म
इसी चीज को अगर मैं करता रिकॉर्ड माइक्रो राइट करता तो बहुत कम होता। जैसे यहाँ देखिए, इसने मर्ज सिलेक्शन डॉट मर्ज लिया है ना,
हम्म।
इसने इसे फालतू में इतना कॉल कोड ले लिया हुआ है, इसको डिलीट कर दीजिए फिर भी मर्ज करेगा। सेम फॉन्ट देख रहा है, इसने फॉन्ट पच्चीस किया सत्ताईस किया, तो ये सिर्फ फॉन्ट भी लेता तो चलता, इसने पूरा ले लिया, बाकी वो डिफॉल्ट कर दिया, जो चेंज किया उसको ले लिया।
हम्म
तो रिकॉर्डिंग मैक्रो में थोड़ा सा कोड बहुत बड़ा हो जाता है, ठीक है। तो अगर मुझे आ, अपना टेबल वाला जो आप कर रहे हैं कि टेबल है, तो यहाँ आपको एक इनपुट बॉक्स लेना होगा कि T इक्वल टू, यहाँ पे T की जगह कुछ भी ले सकते हैं, इनपुट बॉक्स। अब बात है कि जब आपको पता होगा तभी चेंज कर पाएंगे ना, कोडिंग पता होगा तभी ना चेंज करेंगे आप। तो यहाँ भी T ले लीजिए और यहाँ आपको दिख रहा होगा अब range table one, table one inverted comma में है ना, तो आप करेंगे T एंड परसेंट।
हम्म
समझ में आया, समझे ना।
हम्म हम्म
अब ये आपका रन करेगा माइक्रो फाइव। माइक्रो फाइव अगर रन करना चाहते हैं तो अब परफेक्टली रन करेगा। कॉपी कीजिए, यहाँ किसी और जगह पे पेस्ट कर देता हूँ। उसके बाद मैं यहाँ डेवलपर में, सॉरी डेवलपर में, व्यू में, डेवलपर भी है नहीं आपको मैंने अभी, व्यू में माइक्रो फाइव को रन करेंगे। पूछे पूछा टेबल नेम, तो हमने हमने लिख दिया टी आर जी। ओके डिबग, एक मिनट, आप डिबग क्यों आए? हाँ यहाँ भी टेबल वन दिख रहा है ना आपको, यहाँ भी आपको एन,
टी टी डालना है सर।
अच्छा यहाँ टी, ठीक है, हो गया बात।
हम्म।
तो बस वही दिक्कत है कि आप जो रिकॉर्ड मैक्रो करते हैं तो ऐसी मैक्रो रिकॉर्डिंग में ऐसी कंपोनेंट नहीं आनी चाहिए जो बार-बार अपना नाम चेंज कर सके, या उस, उसके नाम के दो, जैसे पिवट टेबल हो गया, टेबल्स हो गए, चार्ट्स हो गए, इन सबों का एक नाम होता है, एक ऑब्जेक्ट नेम होता है, समझे? आप चार्ट भी डिसाइड करते हैं। मान लीजिए कोई आपने कोई शेप ले लिया यहाँ से, तो क्या लग रहा है शेप्स के भी नेम होते हैं, यहाँ रेक्टेंगल वन इसका नाम। अब रेक्टेंगल वन से दूसरा शेप तो नहीं क्रिएट हो सकता ना, क्योंकि एक नाम एक, एक, एक ही हो सकता है ना, एक नाम से एक ही हो सकता है। तो यहाँ पे आपको एरर आ जाएगा, तो उस केस में आपको ऑटोमेट करना। तो इन शॉर्ट आज मैंने आपको ये चीज समझाया कि आप रिकॉर्डिंग मैक्रो का यूज कैसे करेंगे। ठीक है, रिकॉर्डिंग मैक्रो का यूज आप कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको थोड़ी बहुत Programming की नॉलेज होनी चाहिए। अगर Programming की नॉलेज नहीं है तो आप ऐसे कंपोनेंट को यूज करेंगे जिसमें नेमिंग का कोई system ना हो, जैसे कि हमने ए बनाया तो इसमें बताया, ठीक है।
हम्म, हम्म।
इसी में अगर मैं सीट इंसर्ट करता या सीट रिनेम कर देता तो एरर आता, फिर आपको कोड को एडिट करना पड़ता, समझ गए? तो रिकॉर्डिंग मैक्रो दो चीजों से बेनिफिट में आपको आएगा।
हम्म।
पहला बेनिफिट होगा कि आप जो है इसको एज ए डिक्शनरी यूज कर सकते हैं। आगे चल के जब मैं आपको कोड समझाऊंगा कि रेंज क्या होता है, एक्टिव सीट, एक्टिव वर्कबुक क्या है, ये सारे Programming लैंग्वेजेस को समझाऊंगा तो ठीक है। लेकिन क्या है ना कि आप हर चीज तो याद नहीं कर पाएंगे ना। मान लीजिए कि मैंने आपको पिवट टेबल लगाने के बता दिया, पिवट टेबल का कोड छोटा सा है नहीं, तो तीन चार लाइनों का कोड है। अब आपकी प्रॉब्लम हो गई, आप कोई चीज भूल गए, कहीं पे कॉमा भूल गए या इक्वल भूल गए, तो ऐसे केसेस में रिकॉर्डिंग मैक्रो आपको करेक्ट करने के लिए सपोर्ट करेगा,
जी।
क्योंकि वो आपके पास हमेशा रहेगा ना। रिकॉर्डिंग मैक्रो तो आपके पास हमेशा रहेगा।
जी।
दूसरा,
इन
कोडिंग से बचने के लिए, जैसे हम लोग भी इसका यूज करते हैं। अभी मैं जैसे मैंने अभी जो data वाला जो एग्जांपल मैंने बताया सिगरेट करने वाला, तो इसमें क्या हुआ कि हमें कितनी टाइपिंग से बच गए सर। ये जो टाइपिंग देख रहा है इतना छोटा सा था, लेकिन इतना कोड लिखने से बच तो गए। हमने कुछ कोड डिलीट किए, कुछ को चेंज किए और एक लाइन ऐड किया, यही किया ना हमने।
ठीक है,
हम्म।
समझ आ गया आप लोगों को?
जी।
तो यही जब Programming को आप यूज करेंगे तो Programming में आपको सारी चीज समझ में आएगा कि एक्टिव शीट ही क्यों लिया, रेंज ले ली क्यों लिया, इस रेंज में सिलेक्शन क्यों लिया, एक्टिव वर्कबुक क्या है, ये क्यों डॉट सेव एज ही क्यों लगाया, यहाँ स्पेस क्यों दिया गया, ये चीजें तब पता चलेगी जब आप कोड कंसेप्ट को पढ़ेंगे। ठीक है, तो फिलहाल आप क्या कीजिए, मैक्रो के ऊपर कीजिए प्रैक्टिस, रिकॉर्डिंग मैक्रो के ऊपर कुछ बनाइए, कुछ चेंजिंग कीजिए और कोड को समझने की कोशिश कीजिए, क्योंकि कोड सिंपल इंग्लिश
हम्म
ओके।
लैंग्वेज में आप समझ सकते हैं कि रेंज मैंने बता दिया कि रेंज सी थ्री, तो सी थ्री से आपके दिमाग में आ सकता है वो सी थ्री तो सी कॉलम एंड थ्री रो में सी थ्री एड्रेस हो, dot copy, selection dot copy, और समझ सकते हैं क्या होता है सिलेक्शन डॉट कॉपी, क्या पेस्ट स्पेशल। तो आप रिकॉर्ड करके कुछ प्रैक्टिस करने की कोशिश करें।
हम्म हम्म
कल की क्लास में हम आपके साथ बात करेंगे टाइप ऑफ मैक्रो के बारे में कि, कि मैक्रो के कितने टाइप्स हैं, एल्गोरिथम के बारे में कि किसी Programming को बनाने से पहले क्या प्रिपरेशन की जाती है, कोडिंग करने से पहले किस तरह की प्रिपरेशन होनी चाहिए, और बात करेंगे कोड्स के ऊपर कि आखिर कोड को लिखेंगे कैसे।
हम्म।